स्वागत है आप सभी लोगों का अनादर नए वीडियो में। और आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम Groww App को कैसे यूज करेंगे ऑप्शंस ट्रेडिंग के लिए, इसके बारे में हम डिटेल्स में जानकारी को कवर करेंगे। आपको इस वीडियो को भी पार्ट मिस नहीं करना है क्योंकि अगर अभी आप बिगिनर्स हैं और ट्रेडिंग स्टार्ट करने का प्लान कर रहे हैं तो आपके पास में इक्विटी के अंदर स्टॉक, कैश और ऑप्शंस के बारे में आपको काफी अच्छा नॉलेज होगा कि हम ऑप्शंस के अंदर भी ट्रेडिंग डाल के पैसा कमा सकते हैं। प्लस यहाँ पर अगर आपके पास एग्जैक्ट नॉलेज नहीं है तो पहले आप मार्केट से इस चीज को समझिए क्योंकि ऑप्शंस मार्केट के अंदर पैसा कमाना इतना आसान नहीं है और ना इतना टफ है फ्रेंड्स। ये सारा वर्किंग है आपके नॉलेज के बिहाफ पर। सो मैं आपको यहाँ पर एक लाइव ट्रेड करके बताऊंगा जो एक डेमो रहेगा। यहाँ पर मैं किसी भी प्रकार का आपको रिकमेंडेशन प्रोवाइड नहीं कर रहा हूं कि आप ये वाला कॉल ऑप्शंस बाय कीजिए या फिर आप यहाँ पर पुट ऑप्शंस बाय कीजिए। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको Groww App को कैसे यूज करना है ऑप्शंस ट्रेडिंग के रिगार्डिंग, इस पर मैं आपको डिटेल्स में इंफॉर्मेशन दे रहा हूं जिससे आप घर बैठे बहुत ही अच्छा ट्रेड कर सकें और ईजी वे में आपका ट्रेडिंग सेशन कंप्लीट हो पाए फ्रेंड। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आपको इसी टाइप से वीडियो पसंद आते हैं या फिर आपके पास कोई क्यूरीज है तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने फ्रेंड तक जरूर से जरूर शेयर करना। तो चलिए अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर चलते हैं और स्टेप बाय स्टेप हम जानकारी को कवर करते हैं कि कैसे हम Groww App का यूज करके हम बैंक निफ्टी के अंदर ट्रेड को डाल सकते हैं और किस टाइप से हम पोजीशन को एग्जिट कर सकते हैं। तो चलिए हम मोबाइल फोन की स्क्रीन पर चलते हैं।
तो फ्रेंड, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि मैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुका हूं और अभी आपके सामने जो डीमैट अकाउंट दिख रहा है वो Groww App का है। अब Groww App के अंदर हमें ट्रेडिंग डालना है बैंक निफ्टी के अंदर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले हम लोग मार्केट को चेकआउट करते हैं। आपके सामने मार्केट इंडिकेट्स आप देख सकते हैं यहाँ पर, जिससे हमें बेसिक जानकारी कवर हो जाएगी मार्केट पॉजिटिव या नेगेटिव है। सो फाइनली आप देख सकते हैं निफ्टी 50 यहाँ पर 67 पॉइंट प्लस में है, सेंसेक्स 203 है। और यहाँ पर हम बात करें बैंक निफ्टी को लेके, सो फाइनली बैंक निफ्टी 168 point positive है, मतलब मार्केट जो है वो टोटली अभी पॉजिटिव है। अब हमें यहाँ पर ट्रेड डालना है F&O के अंदर, मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर। सो अभी आप यहाँ पर दो ऑप्शंस आपको दे रहा है। फर्स्ट दे रहा है यहाँ पर F&O and second देता है IPO। सो IPO पर क्लिक करेंगे। सो आपके सामने ये तीन IPO अभी अवेलेबल हैं। अगर आप बाय करना चाहें तो बाय कर सकते हैं। लैंडमार्क कार्स का है, अबंस होल्डिंग का है और सुला का है। सो ये तीन IPO यहाँ पर अभी अवेलेबल हैं। IPO कैसे बाय करना है हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे, बट अभी यहाँ पर हम सीधे ट्रेडिंग पर फोकस करने वाले हैं। सो हम यहाँ पर चेकआउट करेंगे। आप देख सकते हैं F&O। अब मैं F&O पर जैसे ही क्लिक करता हूँ फ्रेंड्स, मेरे सामने आप देख सकते हैं टॉप ट्रेडेड है, मतलब बैंक निफ्टी में यहाँ पर आप देख सकते हैं 44,000 का जो कॉल ऑप्शन है वो भी यहाँ पर टॉप ट्रेडेड में है। बैंक निफ्टी 44,000 का पुट भी है, 18,700 का कॉल भी है, 18,700 का पुट भी है। तो ये जो देख सकते हैं टॉप ट्रेडेड, मतलब इन पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम में काम किया गया है ग्रो की साइड से, मतलब Groww app का यूज़ करके फ्रेंड। अभी जो फिलहाल में मैंने फंड ऐड किया है वो अप्रोक्सीमेट 200 रुपीज़ का फंड ऐड किया है। सो फाइनली अभी यहाँ पे देख सकते हैं 51 रुपये का प्रीमियम है, 108 रुपये का है, 64 रुपये का, 198 का है। तो प्रीमियम वैल्यू तो बहुत ज़्यादा आ रही है। सो अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऑप्शन चेन पर जाएंगे और ऑप्शन चेन के माध्यम से हम यहाँ पर इसको चेकआउट कर पाएंगे। तो हमें क्या देखना है, बैंक निफ्टी को देखना है। सो यहाँ पर अभी आप देखिए, यहाँ पर ऑप्शन चेंज चालू हो चुकी है। एक्सपायरी है 15 दिसंबर की, एक्सपायरी है 22 दिसंबर की, एक्सपायरी है 29 दिसंबर की, मतलब वीकली एक्सपायरी पर है। सो हम लोग 15 दिसंबर को चेकआउट करेंगे कि 15 दिसंबर की एक्सपायरी पर हमें सबसे लोवेस्ट प्रीमियम कहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है, जिस पे फ्लक्चुएशंस भी हमको देखने के लिए मिले फ्रेंड्स यहाँ पर। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 4 रुपीज़ 95 पैसे का है ये प्रीमियम और ये है 45,000 का। सो फाइनली हम यहाँ पर क्या करेंगे, कॉल ऑप्शंस को बाय करेंगे। सो मैं यहाँ पर आपके सामने देख रहे हैं आप 45,000 का कॉल ऑप्शन है और यहाँ पर जो उसका रुपीस आ रहा है वो 4 रुपये 95 पैसे आ रहा है। सो हम यहाँ पर क्या करेंगे फ्रेंड्स कि हम इसको यहाँ से सर्च मारेंगे बैंक निफ्टी का जो कॉल ऑप्शन है उसको। सो आप देख सकते हैं इस टाइप से मैंने सर्च किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी का 45,000 का कॉल ऑप्शन है, 4 रुपये 95 पैसे का रेट आ रहा है। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑप्शन चेंज भी चेक कर सकते हैं। टुडे का जो लो है वो 4 रुपये 95 पैसे का है और हाई जो है वो 8 रुपये का है। और यहाँ पर प्रीवियस क्लोजिंग भी आपके सामने आ चुकी है, लॉट से 25 का है। और इस टाइप से आप इसकी सारी जानकारी यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने इसे इसलिए लिया फ्रेंड्स क्योंकि मेरे पास अभी मात्र 200 रुपीज़ है। अब 200 रुपीज़ के भी यहाँ पर मुझे सिर्फ आपको एक डेमो दिखाना है। सो ये कोई रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि आपको भी यही कॉल ऑप्शन लेना है। रिकमेंडेशन के लिए आपको सेल्फ से ट्रेडिंग करना पड़ेगी, मार्केट का नॉलेज लेना पड़ेगा और इसके बाद फिर आप ट्रेडिंग स्टार्ट कीजिए। ये सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको डेमो दिखाने के लिए इसको चूज़ किया है कि मेरे पास फिलहाल में इतना फंड है। सो अब यहाँ पर बाय पर हम लोग क्लिक करेंगे। जैसे हम बाय पर क्लिक करते हैं देख सकते हैं अब एक लॉट में ट्रेड डाल रहा हूँ, जहां पर मुझसे जो अमाउंट मांग रहा है वो 170 172 रुपये का फंड यहां पर लग रहा है। और यहां पर टोटल बैलेंस जो है वो 208 रुपये का है। मतलब यहां पर फंड है मेरे पास में। अब यहां पर दो ऑप्शंस हैं, अगर मैं चाहूँ तो 5 रुपये के रेट पे भी ले सकता हूं इसको, या मैं चाहूँ तो 5 रुपये 10 पैसे के रेट पर भी ले सकता हूँ। सो मुझे अगर मार्केट प्राइस से इसको लेना है सो मैं यहाँ पर मार्केट को सिलेक्ट करूँगा और लिमिट से अगर मुझे लेना है तो मैं इसे लिमिट से यहाँ पर लूँगा फ्रेंड। सो फाइनली अभी आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर लिमिट्स मैंने ऑर्डर पर चेक करने के लिए डाला है, बट अभी जो प्राइस आ रहा है वो 5 रुपये 10 पैसे का आ रहा है फ्रेंड। सो फाइनली अब हम इसमें क्या करेंगे कि हम इसको चाहे तो मार्केट प्राइस से भी इसको ले सकते हैं फ्रेंड। सो यहाँ पर हम इसको मार्केट प्राइस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसको बाय कर लेंगे। अब देखते हैं हमें क्या रेट्स पर हमें यहाँ पर ये हमें मिला हुआ है फ्रेंड। तो फ्रेंड जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी जो पोजीशन है F&O की ये आपके सामने ओपन है।
और जो मार्केट प्राइस है वो 4 रुपीज़ 95 पैसे का, मतलब 5 रुपये का प्राइस है। और एवरेज जो हमारी आई है वो 5 रुपये 5 पैसे की आई है। तो आप इस चीज़ को समझ गए होंगे कि जो मैंने यहाँ पर प्राइस के लिए किया था करंट मार्केट प्राइस से, उसमें 5 रुपये 5 पैसे में मेरा एक लॉट बाय हुआ है और CMP जो मार्केट का आ रहा है वो सीधे 5 रुपये का आ रहा है। इस कारण से यहाँ पर देख सकते हैं आप कि मुझे 1 रुपीज़ का या 2 रुपीज़ का लॉस यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। तो इस टाइप से तो आप यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं। अब आपको यहाँ पर अगर स्टॉप लॉस मेंशन करना है, इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऐड स्टॉप लॉस पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये 4 रुपये 90 पैसे पर मेरा शेयर को स्टॉप लॉस लगा देना चाहिए तो मैं 4 रुपये 90 पैसे यहाँ पर स्टॉप लॉस पे लगा दूंगा फ्रेंड। जैसे ये इस टाइप से आप लगा सकते हैं। आप इस टाइप से यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और स्टॉप लॉस के साथ आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। मगर यहाँ पर अभी आप लाइव देख रहे हैं कि 5 रुपये का मार्केट रेट आ रहा है और 5 रुपये 5 पैसे का मेरा यहाँ पर बाइंग का प्राइस है। इस कारण से मुझे यहाँ पर थोड़ा सा लॉस देखने के लिए मिल रहा है। प्लस हम यहाँ से अगर इस पोजीशन को एग्जिट भी करना चाहें तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम एग्जिट पर क्लिक कर देंगे, जिससे ये हमारा जो पोजीशन रहेगा वो एग्जिट हो जाएगा फ्रेंड। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अगर हमें यहाँ पर 2 रुपये 5 रुपये का लॉस भी हो रहा है तो हमारा कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं है, क्योंकि ये वीडियो ओनली फॉर डेमो था। मुझे आपको डेमो दिखाना था कि किस टाइप से आप बाय सेल कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम इसे सेल आउट भी कर देते हैं तो हमारा सिर्फ और सिर्फ ब्रोकरेज का चार्ज जाएगा। इसके बाद हमारा जो हमारा 4 या 5 रुपये का लॉसेस है वो सिर्फ रहेगा। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं फ्रेंड। सो फ्रेंड, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं प्राइस अभी वही चल रहा है 4 रुपये 90 पैसे का। अगर आप इसको यहाँ पे सेल आउट करना चाहें, मतलब अगर आप पोजीशन को एग्जिट करना चाहें तो इस पर आपको क्लिक करना है और एग्जिट पर आपको यहाँ पर टिक कर देना। जैसे आप एग्जिट पर क्लिक करते हैं आपकी पोजीशन यहाँ पर स्क्वायर ऑफ हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक तो आपको चीज़ समझ में आ गई होगी कैसे हम पोजीशंस को ले सकते हैं और कैसे हम पोजीशन को यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। बहुत ही ईजी वे है Groww के अंदर। तो अगर आप डीमेट अकाउंट की प्लानिंग कर रहे हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं फ्रेंड।
सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको details step by step clear हो गई होगी। फिर भी अगर आपके पास में कोई डाउट्स है तो बिल्कुल आप मुझसे कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। और अभी तक अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो प्लीज इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपना फ्रेंड तक जरूर से जरूर शेयर करें। फ्रेंड, मिलता हूं मैं नए वीडियो के साथ। Thank you friends, have a nice day, good day friend.